बदोई अंतरगत गोपी गंच नगरपालीका के अंतरगत वाट संक्या 12 मोहले वास्तियों ने घरेलू बिजली की समस्या से जूंज रहे समस्या को 2019 में चुने गए सांसद गौरकनात पांडे से कहा बदोई सांसद गौरकनात पांडे ने कारेकाल्स में सांसद में सांसद नीधी से विद्यूत विभाग को बज़र देकर उभुकताव गल्स कॉलिज के देखते हुए मज़ित के पास से उतर दर्शा जाने वाले रोट से गल्स एंटर कॉलिज तक छे पोल और बिजली तार लगवा दिये तो वही कुछ वर्ष चलने के बाद जरजर तार तूड गए उभुकताव ने विद्यूत विभाग को बनाने की शिकायत की विभाग की लापरवाही का आलम यह रहा कि बन नहीं पाया और लाइन ही काट दी गए विभाग ने यह कर कर पल्ला जाड लिया कि ओपन तार होने की वज़ह से कडिया मारों से बिजली चोरी हो रहे विभाग ने आश्वासन दिया कि बन केबल लग जाएगा कई वर्षों से मज़ित के पास से उत्तर दिशा जाने वाले रोड गल्स इंटर कॉलिश तक जाने वाली LD लाइन पूरी तरीके से कई वर्षों से जरजर होने के कारण ठप है लगभग तीन वर्ष पूर्व से उभोकताओं ने पुनह विद्यूद विभाग से मांग कर रहे हैं बताते चले उभोकताओं ने लगभग 200 से 300 मीटर दूर केबल से लाइन लाइन जो आए दिन कट कर गिरता रहता है वही हमेशा दुरगटना होने का संभावना बनी रहत लगभग ती कई बार ऐसा हुआ की केबल काट कर खेल रहे बच्चों के उपर गिर जाता है तो वह उभोकताओं ने कई बार बिज्विभाग के चकर काटे लेकिन बंद केबल नहीं लगा केबल आश्वासन ही मिलता रहा लेकिन गोपिगंज विद्यूद विभाग की निवारंड है तुम मांग के